इंडिया गठबंधन के बड़े चेहरे नीतीश कुमार, एक बड़ा फैसला नीतीश कुमार ने अभी अभी लिया है। चार लाख शिक्षकों को राज्य कर्मी का दर्जा दिया गया है। बड़ी खबर है, इस खबर पर डिटेल से बात करेंगे। और क्या 2024 के चुनाव से पहले यह नीतीश कुमार का मास्टरस्ट्रोक है? और क्या वाकई नीतीश कुमार ने Ram Mandir कार्ड की काट ढूंढ ली है? सवाल यह भी है। देखिए, 2024 के चुनाव के लिए एक तरफ नरेंद्र मोदी की सरकार वो Ram Mandir की धुन पर नाचती हुई दिखाई दे रही है और उसको ऐसा लगता है कि Ram Mandir का कार्ड अगर चल गया तो फिर बल्ले बल्ले हो जाएगी। लेकिन दूसरी तरफ विपक्ष की सरकारों को क्या काम करना होगा, यह कहीं ना कहीं नीतीश कुमार ने यहां पर दिखा दिया है। और नीतीश कुमार ने जो बड़ा फैसला लिया है, नीतीश कुमार ने जो बड़ा फैसला लिया है वो मैं आपको बता रहा हूं। सबसे पहले आप ये देखिए, नीतीश कुमार का बड़ा फैसला, बिहार में चार लाख नियोजित शिक्षकों को मिलेगा राज्य कर्मी का दर्जा। 2024 चुनाव से पहले नीतीश कुमार का बड़ा ऐलान, बिहार के चार लाख नियोजित शिक्षकों के लिए खुशखबरी लेकर के आए हैं नीतीश। और तीन बार परीक्षा देने का मौका मिलेगा, तीन बार परीक्षा देने का मौका मिलेगा। बीपीएस पास को परीक्षा देने की जरूरत नहीं है। तो एक बड़ी खबर है। और चार लाख, चार लाख शिक्षकों को, बहुत बड़ी संख्या है ये चार लाख। चालीस हजार भी अगर कहीं पर कोई कर दे, चार हजार भी कहीं पर अगर कोई कर दे तो खबर बनती है, नेशनल मीडिया में खबर बनती है। लेकिन यहां पर चार हजार नहीं, चालीस हजार नहीं, चार लाख, चार लाख शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा जो है यहां पर दिया जा रहा है। तो सबसे बड़ी बात यह है कि मीडिया इस चीज को कितना चलाएगा नहीं चलाएगा मालूम नहीं, लेकिन नीतीश कुमार ने ट्यून जरूर सेट कर दी है। और मैं आपको कुछ खबरें भी दिखाऊंगा आगे भी कि लगातार नीतीश कुमार की सरकार नौकरी देने के मामले में, और खास करके तेजस्वी यादव जो उनके साथ में जुड़े थे कि हम नौकरियां लेकर के आएंगे, नौकरियों के साधन जो है निकालेंगे, दस लाख नौकरियों की बात कही हुई थी, तो उस ट्रैक पर नीतीश कुमार तेजी से दौड़ते हुए नजर आ रहे हैं। और दो तीन तरीके से इस चीज को आप देख सकते हैं, बीजेपी के लिहाज से भी देख सकते हैं और इंडिया गठबंधन के लिहाज से भी देख सकते हैं। नीतीश कुमार का जो फैसला है बड़ा चौंकाने वाला फैसला है।
और नीतीश कुमार यहां पर किसको पटखनी देने जा रहे हैं उस बात को भी जरा समझिए। और एक तरफ जो बीजेपी की सरकार है, चाहे उत्तर प्रदेश की सरकार की बात करिए, चाहे आप राजस्थान के केंद्र की सरकार की बात करिए, सरकार पूरी तरह से मंदिर की लहर पर सवार है कि मंदिर का मुद्दा जो है वो इतना बड़ा मुद्दा है कि इस मुद्दे पर ही पूरा चुनाव सिमट जाएगा। लेकिन लगातार इंडिया गठबंधन वो नौकरियों की बात कर रहा है, जातीय जनगणना की बात कर रहा है, ओपीएस की बात कर रहा है, और इसी को लेकर के जो विपक्ष के खेमे में इस वक्त में मंदिर के अगेंस्ट में या मंदिर लहर के अगेंस्ट में, मंदिर वो Ram Mandir है वो एक अपनी जगह पर है, लेकिन वो जब हम बात करते हैं तो वो मंदिर मुद्दे की बात करते हैं, जिसको मुद्दे की तरीके से एक पार्टी भुनाती है और मुद्दे की तरीके से दूसरी पार्टी उसकी, उसको लेकर के विरोध करती है कि आप मंदिर के नाम पर वोट क्यों मांग रहे हैं। तो उस लिहाज से हम बात करें, Ram Mandir को आप जो है वो अलग कर दीजिए यहां से। तो अब सवाल यह है कि नीतीश कुमार का जो ये ऐलान है ये कितना जो है वो बीजेपी की सरकार को भारी पड़ने वाला है। और दो दिन पहले ही मैंने आपको खबर दिखाई थी जब एबीपी न्यूज का सी वोटर का सर्वे कहता है कि बिहार में एनडीए को जबरदस्त नुकसान है, सबसे ज्यादा अगर किसी की सीटें आ रही हैं तो एबीपी न्यूज के सी वोटर सर्वे में भी नीतीश कुमार के नेतृत्व में बिहार के अंदर, लालू प्रसाद यादव के नेतृत्व में बिहार के अंदर महागठबंधन को उनको सबसे ज्यादा सीटें आ रही है। तो लालू, नीतीश और कांग्रेस यहां पर एकजुट होना वो 2024 में फायदे का सौदा वो लग रहा है। लेकिन इस बीच में नीतीश कुमार अपनी धुरी को पकड़ करके बैठे हुए हैं। खबर आप देखिए, खबर मैं आपको दिखाता हूं। लोकसभा चुनाव से पहले सीएम नीतीश कुमार ने बड़ा मास्टरस्ट्रोक खेला। बिहार के करीब 4 लाख नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा देने का निर्णय लिया गया। मंगलवार 26 दिसंबर को नीतीश कुमार की कैबिनेट में फैसला लिया गया है। नए साल पर पहले नियोजित शिक्षकों के लिए बड़ा तोहफा है। लंबे समय से नियोजित शिक्षक इसकी मांग कर रहे थे। मंगलवार को नीतीश कुमार की कैबिनेट में, कैबिनेट बैठक में बिहार विद्यालय विशिष्ट शिक्षक नियमावली 2023 को मंजूरी मिली है। तो देखिए, इसके तहत 4 लाख शिक्षकों को अब राज्यकर्मी का दर्जा दे दिया गया है। अपने आप में बहुत बड़ी खबर है। अपने आप में जो है ये खबर ये बताने के लिए काफी है कि उन 4 लाख शिक्षकों को फायदा होगा और वो 4 लाख शिक्षक कितना जो है वो अपने विद्यार्थियों को या अपने आसपास के लोगों को इस बारे में बताएंगे। फिर यह भी अपने आप में एक सवाल है और देखने वाला सवाल रहेगा ये कि क्या जिनको नौकरियां मिल रही हैं या जिनको प्रमोशन दिया जा रहा है, जिनको बढ़ोतरी दी जा रही है, जिनको नियमित किया जा रहा है, क्या वो सरकार के लिए भी कोई फायदे के तौर पर जो है वो साबित होंगे या केवल और केवल जो है वो लोग अपनी नौकरियों को यहां पर पक्का करवा ले रहे, लेकिन वोट तो बीजेपी को ही जाएगा। क्या ये 2024 में इस तरह से समीकरण दिखेगा या इसके उलट समीकरण होगा और नीतीश कुमार जो दाव खेल रहे हैं वो दाव कामयाब होगा कि जिसने नौकरी दी है, जिसने लोगों को फायदा पहुंचाया है, लोगों का वोट उसको जाएगा। क्योंकि बिहार से भी बीजेपी कहती है कि हम 55 लाख लोगों को, 55 लाख लोगों को Ram Mandir का दर्शन कराएंगे। अब देखिए, हर खबर को आप 2024 तक मंदिर के एंगल से जो है वो अलग करके नहीं देख सकते हैं, क्योंकि बीजेपी हर जगह पर Ram Mandir लगा करके या Ram Mandir का मुद्दा लगा करके सोच रही कि मुद्दा खत्म हो जाए और Ram Mandir की बात चले। इसलिए हर खबर में आप Ram Mandir के एंगल से उस खबर को देखिए कि क्या लोगों के लिए सरकारी नौकरी, उनकी नौकरी के अंदर, अंदर उनको लाभान्वित करना, नियमित करना, लोगों को नौकरी पर लगाना, लोगों के लिए वो बड़ा मुद्दा है, उससे लोग वोट करेंगे, या लोगों के लिए Ram Mandir का दर्शन करवाना वो बड़ा मुद्दा है। मुझे लगता है कि वैसे नौकरी बड़ा मुद्दा है, क्योंकि जिस किसी की भी अगर नौकरी लगती है तो वो अपने माँ-बाप को, अपने रिश्तेदारों को, चाचा ताऊ को वैसे ही चार धाम की यात्रा करवा सकता है। वो अपनी एक तनख्वाह से जो है वो अपने चार, अपने रिश्तेदारों को, अपने माता-पिता को, खुद भी वो चार धाम की यात्रा पर अपने आप जा सकता है और अपने आप आ सकता है। तो ये तय लोगों को करना है, ये तय लोगों को करना है कि अभी जो मंदिर की तस्वीरें आपके सामने रखी जाएंगी आपके लिए वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है, वो ज्यादा जो है वो वोट बटाने के लिए, वोट लेने के लिए वो ज्यादा महत्व रखती है, या फिर जिस तरह से यहां पर सरकार बात कर रही नौकरियों की वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए, मैं कुछ खबरें आपको दिखाता हूं, कुछ खबरें देखिए, अभी हाल की खबरें मैं आपको दिखा रहा हूं। ये एनडीटीवी की खबर देखिए, बिहार ने रचा इतिहास, 1,20,000 शिक्षकों को मिला नियुक्ति पत्र, सीएम नीतीश ने बंपर सरकारी नौकरी का ऐलान किया। ये अभी हाल की कुछ दो महीने एक महीने पहले की जो खबरें हैं वो मैं आपको बताने जा रहा हूं। अब ये दूसरी टीवी नाइन भारतवर्ष की खबर देखिए, ये भी हाल की खबर है, अक्टूबर 2023 की खबर है। और बिहार में सरकारी नौकरियों की बहार, बारहवीं से लेकर के ग्रेजुएट्स तक के लिए बेहतरीन मौका, तो ये बात यहां पर कही जा रही है। बिहार में 1.5 लाख पदों पर नौकरी देने की तैयारी शुरू, अब तेजस्वी यादव की विभाग में निकलेगा, निकलेगी बंपर वैकेंसी, ये बड़ी खबर है। यहां पर 1.5 लाख पदों की बात हो रही है। नीतीश कुमार ने, अब आज की खबर है एबीपी न्यूज की ये, नीतीश कुमार बिहार में 4 लाख नियोजित शिक्षकों को मिलेगा राज्यकर्मी का दर्जा, नीतीश कैबिनेट का बड़ा फैसला। तो देखिए ये खबर अपने आप में, और दूसरी तरफ जो बीजेपी के लिए जो खबरें चल रही इस वक्त में कि फलाने जगह से फलाने नेता को न्योता भेज दिया गया है, फलाने जगह से इतने लोग आएंगे, मोदी जी इस तारीख को जाएंगे, टीवी पर यह खबर बताई जा रही है जो भी वहां पर अयोध्या को, अयोध्या के अंदर Ram Mandir की तैयारियों वाली जो खबर है, मोदी जी रोजगार कब दे रहे हैं, कितने रोजगार दे रहे हैं, कैसे मिल रहा है, रोजगार को लेकर के क्या कंडीशन है, उसको लेकर के टीवी पर बात नहीं हो रही। तब सवाल यही है कि लोगों के लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है, लोग किस बात को ज्यादा तवज्जो देते हैं। और दूसरी बड़ी बात, नीतीश कुमार ने कहीं ना कहीं इंडिया गठबंधन में अपनी दूसरी पार्टी के नेताओं को भी एक साफ संदेश दे दिया है कि आपके पास मौका है, 2024 से पहले आपके पास मौका है और खोल दीजिए खजाने को, लोगों के लिए खजाने को खोल दीजिए, जो भर्तियां खाली पड़ी हुई है उनको भरिए, खूब भरिए, उनको दबा करके भरिए, ताकि लोगों के अंदर एक परसेप्शन खड़ा किया जा सके कि देखिए बीजेपी की सरकार आपको क्या क्या दे रही है और कांग्रेस की सरकार आपको क्या दे रही है। और ये जो गठबंधन की, ये जो गठबंधन बना है, इसमें गठबंधन में क्षेत्रीय पार्टियां वो आपको क्या दे सकती हैं। तो एक परसेप्शन जो है वो खड़ा किया जाए और परसेप्शन के आधार पर फिर जो है वो वोट किसको कौन कहां पर देता है वो फिर चीजें तय हो। तो सबसे बड़ा सवाल ये है कि जिस तरह से नीतीश कुमार ने यहां पर बंपर नौकरियों का ऐलान किया है, क्या वाकई इंडिया गठबंधन में और जो बाकी पार्टियां हैं जहां पर मुख्यमंत्री अभी हैं, जैसे तेलंगाना में कांग्रेस की नई सरकार बनी है, कर्नाटका में कांग्रेस की सरकार है, उसके बाद डीएमके की जो है वो सरकार है तमिलनाडु के अंदर, केरला के अंदर जो है वो कम्युनिस्ट पार्टी की सरकार है। तो ये जो जहां जहां पर जिस जिसकी सरकारें हैं, हिमाचल प्रदेश में कांग्रेस की सरकार है, केजरीवाल की दिल्ली के और पंजाब के अंदर उनकी पार्टी की सरकार है, ममता बनर्जी की कलकत्ता में, ये पश्चिम बंगाल में उनकी सरकार है। तो जहां पर जिसकी सरकारें हैं, हेमंत सोरेन वो झारखंड के अंदर है। अगर ये 10-12 जो मुख्यमंत्री हैं इंडिया गठबंधन के पास में, अगर ये 10-12 मुख्यमंत्री सरकार में आकर के नौकरी देने के वादे को आगे बढ़ाते हैं, नौकरी देने का काम करने लगते हैं, तो निश्चित तौर पर एक परसेप्शन खड़ा होगा कि लोगों के लिए बड़ी चीज क्या है, लोगों के लिए क्या मंदिर जैसे मुद्दे हैं, धार्मिक मुद्दे हैं, वो ज़्यादा ज़्यादा बड़े हैं, या लोगों के लिए रोटी रोजगार का जो मुद्दा है वो बड़ा मुद्दा है। और देखिए नीतीश बिहार में ये, इसमें कोई दो राय नहीं है कि बिहार में नीतीश कुमार का एक छत्रप जो है वो राज रहा, वो कुर्सी पर बने रहे, चाहे बीजेपी की सरकार रही, बीजेपी के साथ गठबंधन में थे तब भी, और चाहे जो है वो लालू प्रसाद यादव और कांग्रेस के साथ महागठबंधन में थे तब भी, तो नीतीश कुमार जो है वो गठबंधन में बने रहे। लेकिन सवाल अब ये उठता है कि नीतीश कुमार गठबंधन में थे, लेकिन अब नीतीश ने जिस तरह से नौकरियों को निकालने का सिलसिला शुरू किया है, और यह भी कहा जाता है कि कल को अगर इंडिया गठबंधन की सरकार बन जाती है, इंडिया गठबंधन के प्रधानमंत्री के अगर तौर पर जो है वो चुनाव होता है या सेंटर में कोई बड़ी जिम्मेदारी देने की बात होती है, तो नीतीश कुमार को दिल्ली लाया जा सकता है और तेजस्वी यादव को बिहार की कमान सौंप दी जाएगी। और फिर उसके बाद में नीति, ये जाहिर सी बात है, अगर बीच में ऐसा होता है, ये बिहार के जो विधानसभा चुनाव है वो लोकसभा के बाद ही होने हैं, वो 2025 में होंगे चुनाव। तो लोकसभा के चुनाव के बाद में जब विधानसभा के चुनाव होने हैं और ऐसे में कमान जो है वो यहाँ पर तेजस्वी यादव के पास में रहेगी बिहार में, तो निश्चित तौर पर बिहार में उनको अपनी नई सरकार में और अपने नाम पर नई उपलब्धियां बताने के लिए वो उनको भी कुछ नौकरियां निकालनी पड़ेंगी। उनको भी जो है वो वो भी अपने चुनाव में छह मुद्दों को लेकर के गए थे कि कमाई, दवाई और पढ़ाई, इस तरह से उन्होंने जो है वो सिंचाई, ये मुद्दे का जिक्र करते हुए उन्होंने जो एक मोमेंटो बनाने की वहां पर बात कही थी। तो ये सारी चीज जो है वो अब देखने वाली बात ये रहेगी कि यहाँ पर नीतीश कुमार जिस लाइन को यहाँ पर खींचने का काम कर रहे हैं, क्या बाकी की इंडिया गठबंधन की जो और पार्टियां हैं उनकी तरफ से भी कुछ इसी तरफ इसी तरह के ऐलान जो है वो देखने को और मिलते हैं? क्या जो बाकी के जो मुख्यमंत्री हैं इंडिया गठबंधन के, क्या वो भी इसी तरह से कुछ बड़े ऐलान नौकरियों को लेकर के करते हैं? और दूसरी बड़ी बात, क्या लोगों के जहन में ये मुद्दा बनता है, लोगों के दिलो दिमाग में ये मुद्दा बनता है कि हमें नौकरियों की जरूरत है? नौकरी अगर जिसकी रहेगी, काम जिसका रहेगा, तो वो व्यक्ति अपने आप ही चार धाम की यात्रा कर लेगा, वो व्यक्ति अपने आप ही देश भ्रमण कर लेगा और वो व्यक्ति अपने साथ साथ और चार आदमियों को देश भ्रमण करवा सकता है। लेकिन अगर नौकरियां नहीं होगी तो एक बार तो आपको रेलगाड़ी में बैठा करके कोई भी घुमा देगा, लेकिन फिर बाद में कैसे, जो आपका एक बार जब आप घूम करके आ जाएंगे तो उसके बाद में आगे आप खाने पीने का, आपका काम धंधे का कैसे होगा? तो वो क्या सवाल लोगों के बीच में खड़ा हो पाता है, ये भी अपने आप में एक बड़ा सवाल है। लेकिन निश्चित तौर पर अगर मुद्दों को लेकर के राजनीति की जाए और मुद्दों को लेकर के अगर आगे बढ़ा जाए तो निश्चित तौर पर धर्म की जो राजनीति है उसका काउंटर निश्चित तौर पर किया जा सकता है। और मुझे लगता है कि बेहतरीन काउंटर यही होगा कि आप धर्म की राजनीति के सामने अगर मुद्दों की राजनीति करने लगे और खास करके उसमें युवाओं के मुद्दों को आगे रखें, तो युवा फिर वो शक्ति है जो लोगों के बीच में, समाज में दूसरे लोगों के जो माइंड परसेप्शन जो बदलने की बात होती है, सबसे तेजी से अगर कोई कर सकता है तो फिर वो युवा कर सकता है। तो बहरहाल यहां पर नीतीश कुमार की सरकार की तरफ से जो यहां पर जो फैसला लिया गया है, इसका क्या कुछ असर पड़ता है, नीतीश कुमार यहां पर किस तरह से जो है वो इस फैसले को आगे बढ़ाते हैं और नीतीश कुमार के फैसले से क्या कुछ जो है वो बदलाव देखने को मिलता है, सबसे बड़ा सवाल यही है। और लोग इसको किस तरह से देखते हैं, लोग इसको किस तरह से लेते हैं, वो भी अपने आप में सबसे बड़ा सवाल है। तो शेयर कीजिए इस खबर को, लोगों तक पहुंचाइए और आप क्या सोचते हैं नीचे कमेंट बॉक्स में लिख करके जरूर बताइए। और इसी तरह की तमाम खबरों के लिए online news india को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में जो बेल आइकन है घंटी उसको जरूर दबाइए ताकि जैसे कोई खबर अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन सीधे सबसे पहले आपको मिल सके। अगर फेसबुक पर ये पेज, हमारा पेज देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक कीजिए, फॉलो कीजिए और इस खबर को शेयर कीजिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।